सेगाओं के खंडवा बड़ोदा हाइवे पर माल बैडी के पास दो बाइक की भीड़नत हो गई गटना में दोनों बाइक पर सवार तीनों लोगों में से दो की मौके पर ही मौथ हो गई वहीं एक घायल को इलाज के लिए जुलवानया के प्रात्मिक स्वास्त केंदर पहुचाया गया हाथसे में बाइक सवार अनिल और फर रिंकू पिता ठाकूर पटेल उम्र 25 वर्ष निवासी सेगाओं और एक अन्य युवक हिम्मत सीह डावर उम्र 24 वर्ष निवासी रानीपूरा कोठान तहसिल राजपूर की मौथ हो गई वहीं रितेश पिता गंगाराम निवासी ग्राम बड़ा घायल हो गया रितेश को इलाज के लिए अस्पिताल भेजा गया हाथसे में दोनों बाइक टकराने से छती ग्रस्त हो गई हाथसे के बाद वहाँ पर लोगों की भीड जमा हो गई थी सेगाउं चोकी पर पदस्त चोकी प्रभारी राजिंद्र अवासया ने इस सड़क दुर घटना में साहस का कारी करते हुए लोगों को प्रेणा भी दी जैसे स्री अवासया को घटना की खबर मोबाइल पर लगी वैसे ही पुलिस बल के साथ घटना इस्तल पर पहुच गए वो उनके शेत्र की घटना नहीं होने के बाद भी जुलवाने पुलिस को खबर की वो घटना इस्तल पर लगे जाम और भिड़भार को हटाने में जुट गए और एंबुलेंस बुला कर खुद ही ने अपने हातों से खुन में लत्पत शवो को उठा कर रखा बाकी लोग देखते रहें शवो को उठाने का सहस नहीं कर पाए लेकिन जिसने भी यह मंजर अपनी आखों से देखा उसने चोकी प्रभारी स्री अवास्या की प्रसंसा की और कहा कि पुलिस अधिकारी हो तो ऐसा सेगाओं से संजेज जैस्वाल की रिपोर्ट कि प्रस प्रस बत्वाल की रखा अवाल की अवाल